बिहार से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने निकल कि आ रही है चिराग पासवान ने किया है बड़ा आयलान जमोई से उनकी मा रिना पासवान और हाजीपूर से खुद चिराग पासवान लड़ेंगे दोहजार चोविस का लोग सभा चुनाव नमस्कार आप देख रहे ह उसके पहले चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले आई ये खबर जानते हैं विस्ताफ से बड़ी खबर आ रही है चिराग पासवान ने बड़ा एलान करते वे कहा है कि उनकी मा रिना पासवान जमोई से चुनाव लड़ने के लिए तयार है बताने की बरतमान में जमोई से चिराग पासवान सामसद हैं और हाजिपूर की सीट को लेकर चाचा और भतिजे की बीच की लड़ाई जग जाहिर है और दोनों के बीच की लड़ाई सामने आ रही है जिसमें हाजिपूर से चुनाव लड़ने के लिए चिराग पासवान तैयार है तो दूसरी तरब उनके चाचा पसुपती पारस अपनी सीट छोड़ने को बिल्कुल तैयार नहीं है लेकिन इसी भी चिराग पास्वान ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि उनकी मा रिना पास्वान जमुई से जहां से वो खुद सामसर्द महां से चुनाव लड़ने के लिए तैयार है और वहीं चिराग पास्वान जमुई छोड़कर हाजिपूर से चुनाव लड़ने के लिए पूरी तरह से तैयार है हालाकि इसके बाद भी चिराग पासवान ने 42 से और नावादा से लड़ने का भी बड़ा आयलान कर दिया है लेकिन इसके बाद ये भी देखने वाली बात होगी कि क्या रिना पासवान जमुई से को परचस्वा दिखा पाएंगी जो उनके बेटे चिराग पासवान दिखा रहे हैं और जमुई के लोगों के दिलों में बसे हुए हैं लेकिन बतादे कि जमुई की जनता तो यही चाहती है कि चिराग पासवान जमुई से चुनाव लड़े और उनकी मा रिना पासवान हाजीपूर से लड़े तो बता दें कि सबसे बड़ी खबर आ रही है चिराग पास्वान ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि उनकी मा रिना पास्वान जमुई से और खुद हाजीपूर से लोग सबा का चुनाव लड़ेंगे खबर आपको अच्छी लगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना तब तक के लिए धन्यवाद जैहीन जैभारत